JABALPUR के आगा चौक स्थित मेडिसिटी अस्पताल में सोमवार की शाम उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब रूम नंबर तीन सौ एक की सीलिंग भरभरा कर गिर गई। रूम में भर्ती शुभलता जैन सड़सठ वर्ष बाल बाल बच गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी है। अस्पताल में हुई घटना को लेकर प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि रूम नंबर तीन सौ एक में शुभलता जैन भर्ती थी। अचानक से रूम की सीलिंग नीचे गिर गई, जिसकी वजह से भगदड़ की स्थिति बन गई है। मामले की सूचना मिलते ही लॉर्डगंज थाना प्रभारी अपने पुलिस बल के साथ अस्पताल पहुंचे। वहीं पहले भी कई बार लाइफ मेडिसिटी हॉस्पिटल अपनी अव्यवस्थाओं को लेकर चर्चा में बना रहता है। कोरोना काल में भी अस्पताल में भर्ती मरीजों की मौत के बाद लाइफ मेडिसिटी अस्पताल में मरीजों के परिजनों द्वारा लापरवाहियों का आरोप लगता रहा है।
कुछ नहीं, जब मैंने बोला कि रूम खोल के दिखाइए कि किस रूम में ये सब हुआ, तो उन्होंने बोला कि इंचार्ज नहीं है, मैं इस फ्लोर का इंचार्ज नहीं हूँ। इन्होंने बोला चलिए हम मेन पर्सन से बुलाते हैं, फिर वो मुझे ग्राउंड फ्लोर पे ले गए, फिर वो बोले कि थर्ड फ्लोर पे मिलेंगे। मतलब उस तरीके से वो लोग मुझे करते रहे, मतलब मैं और मेरे हस्बैंड दोनों ही परेशान होते रहे। फाइनली उन लोगों ने रूम नहीं खोला, फिर मैंने एफ I R की थी। थ्री ज़ीरो वन।
एक Three zero one
और मैं, हाँ, बस मेरे पेरेंट्स परेशान हुए हैं, वो लोग यहाँ अकेले थे ना, जितना देर हम लोग घर से आए यहाँ, वो हम पहुँचे।
पूरा छज्जा गिर गया मतलब।
हाँ जी, मैं खुद नहीं देखी हूँ ना, हम लोग खुद नहीं देखे हैं हम लोग।
सीलिंग ये वाली सीलिंग गिरी, देखने नहीं दिया जा रहा है।
जी।
ये हुआ कि हम लोग आई सी यू में थे भर्ती, वाइफ मेरी, और मैंने कहा हमको आई सी यू की अब ज़रूरत नहीं, डॉक्टर साहब ने भी जैसा बताया, तो हमने कहा हमको प्राइवेट में कर दीजिए शिफ्ट। तो मैं सामान वामान लेके, सामान रखा ही हूँ और बैठे हम लोग, एक सेकंड बाद पूरी की पूरी जी ये हमारे ऊपर गिर गई। मैं तो निकल के आया मतलब जैसे तैसे, ये फंसी हुई थी, इनको गोदी में उठा के लाया गया जब ये हुआ है। इतने बात होने के बाद बच्चे लोग घबरा गए। मैंने इनको फ़ोन किया तो ये आए, बहू ने हमारी कही कि हमें सिर्फ रूम दिखा दीजिए कैसा हुआ, ये देखना चाहती हैं। ये रूम दिखाना नहीं, लाक लगा के चले गए देखने के लिए तैयार।
व्यवहार किस किस तरह का व्यवहार किया?
को थोड़ा हाथ में आई थी, बस सिर सिर में थोड़ा सा कंकड़ अंकड़ लगे हैं उसके, जो गिरे हैं पत्थर।
वीडियो जो वायरल हो रहा है उसमें बातें।
मुझे तो यहाँ उन्होंने शिफ्ट कर दिया था, फिर ये लोग आए, अब व्यवहार क्या किया इनसे पूछिए।
ये लाइफ मेडिसिटी हॉस्पिटल में फोर्थ फ्लोर में तीन सौ एक नंबर के रूम में शुभलता जैन एडमिट है अपने इलाज के लिए। इनको कुछ कॉम्प्लिकेशन है, तो जिस रूम में एडमिट थी उस रूम की सीलिंग गिरी और इनके हस्बैंड वहीं पे थे, तो उसके हस्बैंड के दाहिने हाथ में एक स्क्रैच आया है। पेशेंट को कोई नुकसान नहीं है। हम इसकी जांच कर रहे हैं और हम अभी इनसे पूछताछ करके बयान लेके जो कानून सम्मत कार्रवाई वो की जाएगी।